Hello guys, welcome back to my YouTube channel. आज हम बात करने वाले हैं SketchUp में एक सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट के बारे में जिसका नाम है लाइट मिक्स। लाइट मिक्स एक ऐसा एलिमेंट है जिससे आप क्या कर सकते हो कि आफ्टर रेंडर आप कंप्लीट lighting को अपने तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और आगे जितने भी वीडियोस आएंगी SketchUp से रिलेटेड बहुत सारे एलिमेंट्स को हम उसमें कवर करने वाले हैं कि कौन-कौन से एलिमेंट आपके इंपॉर्टेंट और किस-किस एलिमेंट को आप किस-किस तरीके से यूज कर सकते हैं। तो आज हम बात करेंगे लाइट मिक्स एलिमेंट के बारे में। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। अब मैं एक ये सीन है, यहाँ पे एक बेडरूम है, नॉर्मल बेडरूम का आप सीन देख सकते हो। थोड़ा मैं सीन को समझा देता हूँ मैंने क्या किया हुआ है यहाँ पे सीन में। अगर आप सीन को देखोगे यहाँ पे तो एक नॉर्मल सा एक रूम लिया हुआ है जहाँ पे विंडो, विंडो के बाहर हमने कोई विंडो लगाई नहीं हुई, एक रेक्टेंगुलर लाइट लगाई हुई है और यहाँ पे हमने यहाँ पे कर्टेन लगाया हुआ है, बाहर एक डोम लाइट लगाई हुई है। और अगर मैं सीन की बात करूं तो सीन में यहाँ पे दो हैंगिंग लाइट है जिसके अंदर वाले पार्ट को हमने ग्रुप करके मैश लाइट में कन्वर्ट किया है। और उसके बाद यहाँ पे चार स्पॉट लाइट है आपकी, जिसके ऊपर हमने यहाँ पे रेक्टेंगुलर लाइट लगाई हुई है और उसको स्पॉट बनाया हुआ है। स्पॉट कैसे बनाते हैं, सेटिंग पे जाके जो हमारी रेक्टेंगुलर लाइट है इसको हमने डिस्क बनाया हुआ है ताकि वो राउंड लाइट आपकी आ जाए, ठीक है। और यहाँ पे इस वाले पार्ट को ग्रुप करके डबल क्लिक करके इस वाले पार्ट को ग्रुप करके हमने मैश लाइट में कन्वर्ट किया हुआ है। और नॉर्मली अगर देखें हम यहाँ पे बाकी कर्टेन लगाए हुए हैं। कर्टेन के ऊपर जो हमने मटेरियल लगाया हुआ है आप देख सकते हैं यहाँ पे टू साइडेड कर्टेन का मटेरियल है, टू साइडेड मटेरियल है। फ्रंट पे जो आपका करंट फ्रंट मटेरियल है यहाँ पे, इसके अंदर हमने ओपेसिटी के अंदर फॉलो अप लगाया हुआ है ताकि आपका इस तरीके से कोई ट्रांसपेरेंट इफेक्ट यहाँ पे आ पाए। और ये सारा क्रिएट किया हुआ है, मैट्रेस वगैरह आपका थ्री डी वेयर हाउस से यहाँ पे प्लेस किया गया है। और यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से आपका प्लांट वगैरह लगाया गया है। और अगर आप सेटिंग की बात करेंगे तो यहाँ पे normal medium plus setting, progressive और इंटरेक्टिव को ऑफ कर दिया गया है, डीनोइजर ऑन कर दिया है यहाँ पे। उसके बाद आपका और मैंने कुछ ज्यादा नहीं छेड़ा है। और आपका जो frame frame safe frame on किया है और फ्रेम साइज हमने छोटा किया है और ये साइज को हमने अपने व्यू के अकॉर्डिंग किया है, वो आप अपने तरीके कस्टम चेंज कर सकते हो। बाकी हमने यहाँ पे कुछ नहीं छेड़ा और ग्लोबल इल्यूमिनेशन में सिर्फ इरेडियंस मैप कर दिया और सेकेंडरी को आपने लाइट कैच कर दिया। ये सेटिंग मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूं कि अगर आप इस चीज की प्रैक्टिस करते हो तो आप देख पाओ कि क्या क्या सेटिंग हो सकती है जो आप चेंज कर रहे हो। फालतू की मैंने कोई भी सेटिंग यहाँ पे नहीं छेड़ी है, ठीक है। अब यहाँ पे हम लाइट मिक्स को सबसे पहले कैसे ऐड करेंगे। ऐड करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका कि मटेरियल पे जाओ, यहाँ पे क्लिक करो क्रिएट एसेट पे और Render element पे आप क्लिक करके और यहाँ से ऐड कर सकते हो लाइट मिक्स। ये इतने सारे टाइप के आपके एलिमेंट है जिनको हम कवर करेंगे। तो सबसे पहले लाइट मिक्स, और ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे आप यहाँ पे जाओगे अपने एलिमेंट्स पे, Render element, तो आप देखोगे लाइट मिक्स यहाँ पे ऐड है। इसकी प्रॉपर्टी में है कि आप ग्रुप किस तरीके से करना चाहते हो, individual light, group instance, layer या फिर लाइट आईडीज।
मैंने अभी यहाँ पे ग्रुप इंस्टेंस किया है, इससे क्या इफेक्ट पड़ता है ये मैं आफ्टर रेंडर आपको बताऊंगा कि ये क्यों किया है और इससे क्या इफेक्ट यहाँ पे पड़ने वाला है। अब क्या है कि ये सेटिंग करने के बाद अब मैं यहाँ पे नॉर्मल अपना रेंडर करूंगा। रेंडर आपको करना है फाइनल रेंडर। जैसे आप रेंडर पे क्लिक करोगे तो आप देखोगे आपका रेंडर यहाँ पे होना स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, मैं ऑलरेडी रेंडर इसका निकाल चुका हूं, तो मैं इसको यहाँ पे स्टॉप करके मैं अपने रेंडर को यहाँ पे से सेव कर सकता हूँ हिस्ट्री में जाके। तो ये मैंने एक सेव किया हुआ है, अगर मैं डबल क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हो आपका इस तरीके से रेंडर आ जाएगा। आपका जो रेंडर टाइमिंग था पांच मिनट के अराउंड में ये रेंडर हो गया। उस सेटिंग के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे टाइमिंग भी देख सकते हो कि कितने कितने टाइमिंग में आपका कौन कौन सा रेंडर हुआ है। ठीक है, जो हम लाइट मिक्स के बारे में समझाना चाह रहे थे वो हम यहाँ पे इस तरीके से समझाएंगे। अब लाइट मिक्स के अंदर क्या है कि आपका अगर इस तरीके से विंडो आए यहाँ पे, अगर मैं अपनी विंडो को यहाँ पे फ्रेम बफर को इस तरीके से अगर विंडो आए, ठीक है, ओनली रेंडर विंडो, तो यहाँ पे भी एक एरो होता है, इस पे भी डबल क्लिक कर दो, और यहाँ पे भी होता है, इस पे भी डबल क्लिक कर दो, तो आप देखोगे इस तरीके से आपका यहाँ पे ओपन हो जाएगा। इसको मैं फुल स्क्रीन कर लेता हूं इस तरीके से। अब क्या है कि जैसे ही आपका रेंडर यहाँ पे फिनिश हो जाता है, फिनिश होने के बाद यहाँ पे लिखा आएगा फिनिश। अब क्या आपको क्या करना है, यहाँ पे साइड में लेयर्स आ जाएंगे और यहाँ पे आप जैसे फोटोशॉप के अंदर नहीं होता कि आप अपनी फोटो को एडिट कर सकते हो बाई कर्व से, या फिर ब्राइटनेस वगैरह इंक्रीज करना है, colour balance, hue saturation, white balance, exposure, ये सारी चीजें आप यहाँ पे अब कंट्रोल कर सकते हो। ठीक है, तो अभी हम कंट्रोल करेंगे ओनली सोर्स लाइट को। अगर मैं सोर्स लाइट को क्लिक करता हूं तो आप यहाँ पे देखोगे जितनी भी लाइट आपने लगाई है वो सारी की सारी लाइट यहाँ पे आ जाएंगी, और इन लाइट को अब आप यहां से कंट्रोल कर सकते हो हर एक चीज। अब वो करने की जरूरत नहीं है आपको कि आप दोबारा से वापस जाओ, अपनी लाइटों को इंटेंसिटी कम करो, ज्यादा करो, ऐसा कुछ करने की जरूरत नहीं है। आप सारी चीजें यहां से अब इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं। कैसे? अगर मैं ऑल को ऑफ कर दूं तो आपका रेंडर यहाँ पे ऑफ हो जाएगा, ऑन करूं तो ऑन हो जाएगा। एक एक लाइट को मैं ऑन ऑफ करके दिखा सकता हूं। अब मान लो एक रेस्ट वाली लाइट होती है, रेस्ट होती है आपका यहाँ पे कि इन सब लाइटों से अलग जो आपकी इंटेंसिटी बन रही है उसकी लाइट, इसकी इंटेंसिटी को कम करूं देखो आपका डार्क हो जाएगा, बढ़ाऊं तो आपका ब्राइट सीन यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। अगर मैं मान लो रेस्ट को ऑफ कर देता हूं तो ये जितनी भी लाइट है ये सारी आपको दिखाई देंगी। इससे आप एनिमेशन भी क्रिएट कर सकते हो, जैसे होता है ना कि रील बनती है जो इंस्टाग्राम पे, वो सब चीजों भी क्रिएट कर सकते हो। मान लो मैं इन सभी लाइट को ऑफ कर देता हूँ, ये मैंने ऑफ कर दी। अब एक एक लाइट में ऑन करता हूँ, जैसे मैश लाइट जो ये लाइट है, ठीक है, उसके बाद ये वाली लाइट ऑन की, रेक्टेंगुलर लाइट, ये वाली लाइट ऑन की, उसके बाद बाहर की आपने लाइट ऑन की, ये लाइट वो है जो बाहर लगी हुई है, उसके बाद ये वाली लाइट्स ऑन की, सनलाइट आप ऑन कर सकते हो, जैसे मैश डोम लगाओगे तो सनलाइट का यहाँ पे यूज खत्म हो जाएगा, इवन एनवायरमेंट का भी। तो हम डोम लाइट को ऑन करेंगे तो बाहर की लाइट जलेगी, और जैसे ही मैं रेस्ट को ऑन करता हूँ तो इस तरीके से आपका यहाँ पे रेंडर आ जाएगा।
अब मान लो मैं क्या करता हूँ, ये लाइटों को मैं चेंज करना चाहता हूँ, जैसे ऊपर वाली ये लाइट है तो इसको क्लिक करो, आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हो इसके कलर को, आप इस पे क्लिक करो, कोई भी कलर, जो भी कलर आप चूज करोगे आप ऊपर देखोगे वही कलर वहां पे आ गया है। कलर को क्लिक करके ओके कर सकते हो और इसकी इंटेंसिटी बढ़ा सकते हो। जितनी आप इंटेंसिटी बढ़ाओगे तो आप देखोगे ऊपर वाले पार्ट की इंटेंसिटी बढ़ रही है। अगर मान लो मैं इंटेंसिटी फोर कर देता हूँ और कलर मैं कर देता हूँ मान लो कोई ब्लूइश इस तरीके से, तो और इंटेंसिटी मान लो मैंने टेन कर दी तो आप देखोगे ऊपर का इस तरीके से इंटेंसिटी आ जाएगी। नीचे वाले को चेंज करना है तो इस पे भी आप क्लिक करके ब्लूइश कर सकते हो, या फिर आप इस वाले को राइट क्लिक करोगे तो व्हाइट हो जाएगा। आप इसमें क्या कर सकते हो कि आपने कोई भी ब्लू लिया तो वो ब्लू यहाँ पे ऐड हो जाता है। अगर आप मान लो चूज करते हो, ओके करते हो, उसके बाद यहाँ पे क्लिक करके इसको चूज करके ओके करोगे और इसकी इंटेंसिटी भी टेन करोगे तो आप देखोगे ऊपर और नीचे दोनों ही सेम सेम आपका इस तरीके से आ जाता है, ठीक है। उसके बाद जैसे आपकी ये मैश लाइट है, इसको चेंज करना है तो आप मैश लाइट पे जाओ, कोई भी कलर जो भी आप चेंज करना चाहो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो आपका कलर वहां पे मैश का चेंज हो रहा है, ठीक है। ये करने के बाद इवन यहाँ पे कुछ प्रीसेट्स भी हैं, आप यहाँ पे क्लिक करो, कोई भी प्रीसेट लगा सकते हो कि क्लियर स्काई आपको रखना है, क्लियर स्काई शॉट आपको यहाँ पे रखना है, शेड्स क्लाउडी आपको रखना है, या फिर कोई भी लाइट का इफेक्ट यहाँ से रखोगे आप उसको चूज कर सकते हो यहाँ से, ओके करो। अब उसके बाद जैसे ये वाली लाइट है, इनको चेंज करना है, आप इनको भी चेंज कर सकते हो कि मेरे को यहाँ पे कुछ इस तरीके से लाइट चाहिए, और इसकी इंटेंसिटी भी आप अपने तरीके चेंज कर सकते हो कितनी इसकी इंटेंसिटी चाहिए। और ऐसे ही इस वाली इस वाली मैश लाइट को भी आप चेंज कर सकते हो। तो कहने का मतलब इतना है। और ये वाला इफेक्ट और अच्छा लगेगा अगर मैं रेस्ट को ऑफ कर देता हूं तो अब आप और क्लियरली देख पाओगे कि ये वाली लाइट ये वाला इफेक्ट है, दूसरे वाली मैश लाइट आपका ये वाला इफेक्ट है। अगर मैं सारे ऑफ करता हूं, एक एक चीज आपको दिखाऊं यहाँ पे, तो देखो अगर मैं इस मैश को बढ़ाता हूं या कम करता हूं वो लाइट कम हो रही है। इस लाइट के मैश को इंक्रीज डिक्रीज करता हूं तो लाइट इस तरीके से कम हो सकती है। ऊपर की लाइट और नीचे की लाइट आप जला सकते हो, बाहर की लाइट की इंटेंसिटी से आप यहाँ से रोशनी डाल सकते हो, और कंप्लीट को अगर आप ऑन कर दोगे इस तरीके से तो आपका रेंडर आ जाएगा। तो ये होता है लाइट मिक्स की हेल्प से कि आप बाद में अपने जो लाइट है उसको इंक्रीज कर सकते हो, इंटेंसिटी डिक्रीज कर सकते हो, कलर चेंज कर सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं कि जो लाइट मिक्स था यहाँ पे, अब ये ग्रुप के अंदर आई। ग्रुप का मतलब है, आप देखो ये चार लाइटें यहाँ पे लगी हुई हैं, मैंने क्या किया हुआ है, इन लाइटों को कॉपी किया हुआ है। अगर आप किसी भी लाइट को कॉपी करते हो तो होगा क्या कि जब आप यहाँ पे जाओगे तो वो जो लाइट्स है आपकी, वो आपकी एक ही ग्रुप के अंदर आ जाएंगी। अगर आप कॉपी करते हो, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इस लाइट की बात करूं, अगर मैं मान लो यहाँ पे क्लिक करके right click select object in light, ये लाइट देखो एक ही बारी में चारों सिलेक्ट हो रही है, ठीक है। अब जब रेंडर की प्रॉपर्टी में हम जाते हैं तो यहाँ पे भी क्या हो रहा है कि जो आपकी लाइट है वो एक ही ग्रुप के अंदर ऐड हो रही है। अगर आप यहाँ से इसको ऑफ ऑन ऑफ करके देखते हो तो चारों एक साथ ऑफ हो रही है। मैं चाहता हूं कि सभी लाइट इंडिविजुअली आ जाए, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि जब हम यहाँ से सेटिंग करते हैं एलिमेंट की, तो यहाँ पे ग्रुप को हटा के आप इंडिविजुअल लाइट कर दो। तो होगा क्या कि जब अब आप रेंडर करोगे आप अपने सीन का, मान लो मैं अपने सीन पे चला जाता हूँ, सीन टू, और मैं अपने रेंडर पे जाता हूँ। अब अगर आप अपने सीन का रेंडर करते हो यहाँ से, तो यहाँ से वो करेगा क्या, इसको एक मिनट के लिए स्टॉप कर दो, दोबारा से रेंडर, ताकि वो सीन का रेंडर करे। तो जब आप यहाँ पे लाइट मिक्स पे जाओगे तो वो सारी लाइटों को अलग अलग कर देगा। तो ये जितनी भी लाइट है सभी, मतलब जितनी भी आपने कॉपी की हुई है लाइट, मल्टीपल लाइट है, अगर आपके व्यू में पचास लाइट है, सारी लाइट्स को यहाँ पे दिखाएगा। ग्रुप की भी लाइट को या सेम कंपोनेंट वाली लाइट को वो एक ग्रुप के अंदर नहीं दिखाएगा। इस तरीके से आप इसको यहाँ से कर सकते हो। उसके बाद है कि अगर आप यहाँ पे जाते हैं एसेट एडिटर पे, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर लेयर को करते हो तो अगर आपने वो लाइट को लेयर में ऐड की हुई है तो वो दिखाएगा, और आईडी से करते हो तो आईडी के अकॉर्डिंग दिखाएगा। इस वाले टॉपिक को हम बाद में कवर करेंगे, अभी के लिए हमारा मोटिव था कि लाइट मिक्स को आप किस तरीके से यूज कर सकते हैं। तो ये एक बहुत ही अच्छा तरीका है अपनी लाइट को आप रेंडर करने के बाद कंट्रोल करने का, और उसको आप इजिली सेव भी कर सकते हैं। अगर आपको इंस्टा पे रील बनानी है इस तरीके से जैसे होता है नॉर्मली, तो आप क्या कर सकते हो, इन सभी लाइट्स को अकॉर्डिंग आप अपने व्यू को सेव कर सकते हो। जैसे आपने यहाँ पे नॉर्मल ये वाली लाइट ऑन की, एक आपने इसको सेव कर दिया। सेव कैसे करना है कि आप अपने रेंडर पे जाओगे, यहाँ पे मान लो ये रेंडर है, ठीक है, और इस रेंडर को मान लो मेरे को, मैंने रेस्ट को ऑफ किया यहाँ पे, सबसे पहले ये सेव करना है, तो यहाँ पे जाओ, राइट क्लिक, इसको क्लिक करो और यहाँ पे इसको जेपीजी या पीएनजी में सेव कर दो। उसके बाद दूसरी लाइट भी ऑन करो यहाँ से, उसके बाद इसको सेव कर दो, फिर तीसरी लाइट ऑन करके सेव कर दो। तो अब आप यहाँ पे देखोगे मैंने इतने सारे सेव कर दिए हैं यहाँ पे इस तरीके से। तो आप इसको वीडियो एडिट करके इससे इफेक्ट बना सकते हो और एज ए रील आप इसे कहीं पे भी अपलोड कर सकते हो। इस तरीके से जब आप अपने काम को दिखाते हो तो आप जब सामने वाले को दिखाओगे तो सामने वाला भी इंप्रेस होगा और आपका ये लगा लो कि एक तरीके से पोर्टफोलियो रेडी होता जा रहा है। छोटी छोटी चीज कर सकते हो, बड़ी बड़ी चीजें कर सकते हो, बट इसका इफेक्ट अच्छा आना चाहिए और आपको इन छोटी छोटी चीजों के बारे में पता होना चाहिए। तो ये था आज की वीडियो के बारे में। आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगी है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलें। और इससे रिलेटेड आपको किस किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो प्लीज आप मेरे को कमेंट में बता सकते हैं। और जितने भी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, मेरी ऐप के लिंक आपको मिल जाएंगे, सोशल मीडिया लिंक मिल जाएंगे, शॉर्ट्स के लिंक मिल जाएंगे, तो वहां पे आप डिस्क्रिप्शन पे चेक कर सकते हैं। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें और व्यस्त रहें।